हाई दोस्तों आप देख रहे हैं गुरुजीत व्लॉग्स और आज आप बात करने वाले हैं टॉप 5 बाइक अंडर 80,000 रुपीज दोस्तों अगर आप प्लान कर रहे हैं बजट बाइक का जो अच्छी मैलेज भी देती हो आपके डेली राइडिंग के लिए भी अच्छी हो ओफिस राइडिंग के लिए अच्छी हो और किसी को गिफ्ट देने भी आपको चीप एंड बैस पड़ जाए जो कि आपको अच्छा प्रफॉर्मिस भी दे दे सिटी राइड पे तो दोस्तों ये वीडियो होने वाली है अपनों गुगले बहुत जाने इंफिमेडियो बिकॉज एक ओनर एक बायर पॉइंट आप विव से क्या क्या चीज़ आपको देखने चाहिए ना प्रो एंड कॉन्स और फीचर्स डिटेल्स प्राइजिंग ये स सारइसी च Осब करने वाले जिटो में तो मेक शूर इस वीडियो को आगगे जा लिए जानते हैं दोसतों स्राट करने से पहले ज़र्दी से एस वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने फ्रैंद्स और फैंली के साथ सेर कर दीजें और ससस्क्राइब जरू करड़ बिढ़ दोस्तों सर्विस नेटर, Honda के सर्विस नेटर के बहुत जादा बड़ा जिसके वाइस राटमिक को बहुत जादा पसंद आता है, दोस्तों इस मॉडल में आपको दो बिनिट मिल जाते हैं, डर्म ब्रेक एंड डिस ब्रेक के 68,000 से लेके 73,000 के असपास में एक्शोर आपको मिल जाता है, की फीचर्स अगर इसमें हाइलाइट करूं है इस मॉडल के, तो दोस्तों पारफुल 125cc इंजन मिल जाता है, दोस्तों सालेंट स्टार्ट, ACG मिल जाता है आपको, इसमें इलेक्रिक स्टार्ट मिल रहा है, HET BS6 इंजन मिल रहे है, 5-step adjustable rear shock absorber मिल रहे है दोस्तों, analog instrument customer मिल जाते हैं, आपको CBS, CBS braking मिल रहे है, tubeless tire and allowables के, यह सो फीचर्स आपको, मिल जाते हैं, अगर इसमें pros and cons की बात करें, जो कि important है, बाहर करते हैं, आपको इस ध्यान देनी चाहिए, तो दोस्तों, BS6 engine मिल रहे है, 125cc जो कि मैने बत रहे हैं, आपको, build quality बहु लेकि थोड़ा सा finger pointing की जारे कि design जो है, तोड़ा old हो चुका है, outdated हो चुका है, इसका highway performance जो है, उतना ज्यादा अच्छा नहीं, बाकि city के लिए, यह overall बहुत अच्छा है, और बहुत सारे riders जो है, daily use के लिए इसको use करते हैं, दोस्तों, नबर 4 पे है, बजाज पलजर, 150C, नियो मॉडल, दोस्तों, यंग्स्टर को यह मॉडल बहुत यह पसंदा रहा है, अंडर 80,000 एक बहुत यह अच्छा option भी है, दोस्तों में, दो विरिंट मिल जाते हैं, आपको, drum brakes and disc brakes, 70,000 to 75,000 के आसपास में, एक शोरूम प्राइज में, आपको यह मिल जाता है, दोस्तों आपको CBS braking मिल जाती है, इसमें, tank जो है, 11.5 liters का है, weight इस segment में थोड़ा है, 140 kg के आसपास पर पढ़ जाती है, दोस्तों, की feature को इसमें है लेड़ तो पावरफुल एंजन मिल रहा है, स्पोर्टी डिजाइन मिल रहा है, optional disc brake option मिल रहा है, tubeless and allowable भी मिल रहे हैं इसके साथ में आपको, और दोस्तों, clip-on handlebar मिल जाता है, और semi-digital आपको instrument console भी मिल रहा है, दोस्तों, यह तो की pros and cons के बात करें, तो थोड़ा सा bike को heavy care कहा जा रहा है, यंग्स्टर के हिसाब से, otherwise यह model में और कोई भी cons नहीं है, यंग्स्टर को इसलिए, इसका look design बहुत ही पसंदा रहा दोस्तों, नबर 3 पे है, hero की glamour fi model, दोस्तों, यह model जो है, बहुत पहले sale हो रहा है, इसका user review भी बहुत ही अच्छा है, positive है, इस model को लेके, और दोस्तों, इस model में भी आपको दो variant मिल जाते हैं, disc and drum, जो pricing है, इसकी 69,000 to 73,000 के action price में आपको यह model मिल जाते हैं, key feature अगर highlight करो 65 की average आराम से देती हैं, 95 km per hour की speed आराम से, FI fuel injector आपको इसमें मिल जाता है, IBS braking मिल जाती है, 10 liters की fuel tank capacity इसकी, and दोस्तों, weight जो है, 122 kg के असपस मिल जाता है, and दोस्तों, अगर कुछ इसमें key features अगर और भी highlight करें, तो dual tone जो है, body graphic मिल रहा है, आपको, analog, digital, instrument cluster मिल जाता है, LED tail lamp मिल जाता है, allowable tubeless tire मिल जाता है, integrated braking system आपको मिल रहा है, जिसको मेरे बता है कि IBS system मिल रहा है आपको, और 100 mm wide tires मिल रहा है, जो कि tires की जो rate है, वो भी अच्छी दी जा रही है, इस segment के साप से self start मिल रहा है आपको, ये तो होगे pros की बात, दोस्तों, cons के अगर बात की है, third number, दोस्तों, number two पे totally deserve करता है, बजाज pulser 1.5cc split seat model, दोस्तों, ये riders को भी बहुत आपसना रहा है, जब से ये launch हुआ है, तब से उसका sale भी बहुत आचा है, इसका जो pricing आ रहा है, वो है 79,000 actual price है, दोस्तों, की features अगर highlight करूं, तो 55 kmpl के आसपास में आपको average दे देती है है, और दोस्तों, 100 kmph की speed जो है, वो टच कर लेती है, 5-speed gear मिल जाता है, CBS braking मिल रहा है, 11.5L का आपको इसमें fuel tank मिल जाता है, 142 kg की ये बाइक है दोस्तों, और दोस्तों, powerful 110.66C engine, DTSI engine मिल जाता है, और आपको अलविल, tubeless tires, analog, digital console मिल जाता है, maintenance free battery मिल रही है, LED tail light है, electric start है, split seat option जो की बहुत अच्छा look में लग रहा है, और दोस्तों, इस segment में heavy weight जो इसका बहुत ही जाता है, मतलब बाकी जो bikes हैं, वो 100 to 125 तक जाती है, ये जो है 140 kg के असपास की bike है, तो heavy भी look दे रही है, और दोस्तों, ये तो हो गई pros की बाद, and cons की अगर बात करें, तो दोस्तो इसमें थोड़ा सा problem जो देखा जा रहा है, वो service side में finger pointing जाता है, ये service जो है बजाच की, उस पर finger pointing है, otherwise ये model जो है perfect है, second number, totally deserve करता है, दोस्तों, number 1 को totally deserve करता है, Honda Shine का SP model, दोस्तों, ये model जो है, under 80,000 एक best option कहा जाता है, इसका graphic look design जो है, वो riders को बहुत हा पसंदार है, दोस 74,000 to 78,000 के extra room price में आपको ये model मिल जाता है, इसकी जो mileage है, 64 kmpl के आता मिल जाती है, 95 की speed तक ये touch कर लेता है, and 5 speed gear मिल जाता है, CBS braking मिल रही है, 11 liters का आपको fuel tank capacity मिल रहा है, 118 kg की ये bike है दोस्तों, and दोस्तों इसमें अगर key features थोड़ा सा highlight करें, तो muscular tank layout मिल जाता है, LED tail lamp और दोस्तों आपको head lamp भी मिल रहा है, दोस्तों sporty allowables मिल रहे है, tubeless tire मिल रहा है, fully digital instrument cluster मिल रहा है, दोस्तों, engine self start मिल रहा है, CBS braking मिल रही है, and दोस्तों इसमें silent engine, silent start जो है, ACG के through, वो भी मिल रहा है, तो ये सारे features के साथ में दोस्तों आपको 6 year warranty भी दिया जा रहा है, इसका reliable engine जो है, Honda का, वो riders को बहुत जा पसंदाता है, इसकी build quality भी बहुत जादा अच्छी है, compared to other जो इसके Honda के model थे, जो shine के model थे, इसकी जो build quality है, थोड़ी सी अच्छी भी लग रही है, but थोड़ा से इसमें cons भी दिया हुआ है, दोस्तों, इसमें जो है, थोड़ा सा feature जो है, again, थ slightly, जो है, इसका ground clearance, जो है, उस पर थोड़ा finger pointing की जा रही है, otherwise, ये model top को totally deserve कर रहा है, दोस्तों, I hope दोस्तों, आपको top 5 list, जो under 80,000 है, ये पसंद आई होगी है, दोस्तों, क्या है आपका suggestion, आपको क्या लगता है, वो जरू मुझे comment section बताएगा, दोस्तों, मैं एक चीची क्लिए करना चाओंगा, कि दोस्तों, वैसे तो maximum bikes जो होती है, वो अच्छी ही होती है, बट हाँ, हर कोई top नहीं कर सकता, दोस्तों, हर किसी को top में हम नहीं set कर सकते, top पे होने के लिए कुछ key features होने चाहिए, तो दोस्तों, ये सारी features जो है, इन 5 models में मुझे लग रहे हैं, ये मेरे एसाब से, ये top 5 models है, वो एक riders की needs है, वो fulfill करते हैं, pocket friendly भी होते हैं, performance भी अच्छा देते हैं, और दोस्तों, low maintenance भी होते हैं, तो दोस्तों, मैं यहाँ वीडियो के end करना हूँ, अगर आपका कोई doubt and query है, या suggestion है, तो comment section का भुरपूर रुपयो करिए, ख्याल रखे ध्यान रखे, और देखते हैं, गुरुजीत व्लॉग, ऐसी बहुत सारे informative वीडियो आपके लिए आती रहेंगे, बाई